हेलो फ्रेंड, आप सभी का स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल Be Topper में। दोस्तों, आप लोग जानते हैं UPPCL TG2 की परीक्षा 24 जनवरी एवं 25 जनवरी को है और आज सुबह हमारे चैनल पर 10 बजे टेक्निकल की क्लास लाइव स्टार्ट हो गई है। आज से हम 8 दिन 9 दिन जो आपको मिले हैं लाइव क्लास चलाते रहेंगे और आपके लिए 7 क्लासेस लाइव लेकर आ रहे हैं। तो टेक्निकल की क्लास सुबह 10 बजे होती है दोस्तों, जो लोग नहीं देखा हो वो लोग देख ले, चैनल पर विजिट करें, वहाँ प्ले लिस्ट मिल जाएगी आपको। 10 बजे टेक्निकल की बहुत अच्छा क्लास हुआ है, आप लोग देख लीजिए, मोस्ट इंपॉर्टेंट उसमें क्वेश्चन डिस्कस किए गए हैं। और 3 बज रहे हैं इस समय हम लोग कंप्यूटर की लाइव क्लास करते हैं, तो इस समय हम कंप्यूटर करेंगे। पहले आप एक बार शेड्यूल समझ लीजिए दोस्तों, कितने बजे आप लोगों को लाइव आना है। देखिए, टेक्निकल की आप सुबह 10 बजे आपको लाइव आना है। उसके बाद में कंप्यूटर इस समय जो 3 बजे आप डेली लाइव आइए। समान ज्ञान आप 6 बजे आइए, वहाँ पर UPPCL TG2 का शाम 6 बजे लाइव क्लास आज से होगी। क्लास एक लेखपाल जीके का लिखा रहेगा और आपका UPPCL TG2 का दोनों का मिक्स होता है, बहुत अच्छी क्लास रहेगी। और उसको हम लोगों ने UPPCL TG2 की परीक्षा को देखते हुए क्वेश्चन उसमें डिस्कस करेंगे। तो आप लोग शाम 6 बजे UPPCL TG2 की जो क्लास चलेगी समान ज्ञान की आइए। 8 बजे समान हिंदी आपकी चलेगी UPPCL TG2 की, आप लोग 8 बजे समान हिंदी में आइए। उसके बाद 8:30 बजे हमारे चैनल पर मास्टर करंट अफेयर चल रहा है इस समय 6 मंथ का, इसमें हम करंट अफेयर डिस्कस कर रहे हैं। तो 8-9 दिन आपके पास बचे, उस 8-9 दिन में हम पूरा आपका 6 से 7 महीने का करंट अफेयर क्लियर करा देंगे पूरा, और वो भी एमसीक्यू के माध्यम से आपको याद भी करा देंगे। तो 8:30 बजे आप लोग मा, मास्टर क्लास में आइए करंट अफेयर के। उसके बाद में 9 बजे आपकी मैथमेटिक्स होगा, जिसमें हम लगभग में सारे चैप्टरों का एक में लाकर डिस्कस करेंगे, विथ ट्रिक बताएंगे आपको कैसे 35-40 सेकंड में लगाया जाए। मैथ बहुत अच्छा आपको समझाया जाएगा, ट्रिक बताया जाएगा किस तरह लगाया जा रहा है। हमारे चैनल पर चल रहा है मैथ क्लास, 9 बजे आप लोग आइए। और उसके बाद में आप लोग 9:30 बजे संविधान की मास्टर क्लास चलेगी, 9:30 बजे लाइव आप लोग ये आइए। इसमें 4-5 क्वेश्चन सभी कंपटीशन में जीके से आता है संविधान का, तो इसमें 9:30 बजे हम लोग डिस्कस करेंगे संविधान के मोस्ट इंपॉर्टेंट 500 एमसीक्यू। तो आप लोग एक बार फिर से टाइम शेड्यूल देख लीजिए। सुबह 10 बजे आपको टेक्निकल की क्लास होगी, कंप्यूटर क्लास 3 बजे होगी, समान ज्ञान की क्लास 6 बजे होगी, समान हिंदी की क्लास 8 बजे होगी, 6 मंथ करंट अफेयर का 8:30 बजे होगा, मैथमेटिक्स आपका 9 बजे होगा, उसके बाद संविधान 500 से ज़्यादा एमसीक्यू 9:30 बजे। आप लोग एक बार टाइम टेबल का स्क्रीनशॉट दोस्तों ले लें और टाइम पर आप लोग क्लास में आ जाया करिए। 9 दिन में आपकी पूरा का पूरा कोर्स खत्म करा दिया जाएगा UPPCL TG2 का। आप लोग हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर कर बेल आइकन को प्रेस कर लें ताकि नोटिफिकेशन आपको मिल जाया करे, और अगर नोटिफिकेशन ना भी आए तो आप समय से हमारे चैनल पर विजिट कीजिएगा। चलिए हम आज का टेस्ट पेपर स्टार्ट करते हैं कंप्यूटर का। चलिए दोस्तों, पहला क्वेश्चन है, एक आम इनपुट डिवाइस है। चलिए दोस्तों आप लोग आंसर करते रहिए, आम इनपुट डिवाइस कौन सी है। क्वेश्चन नंबर 1 का राइट आंसर दोस्तों ऑप्शन सी सही है, माउस एवं कीबोर्ड जो होता है ये एक आम इनपुट डिवाइस होती है।
चलिए क्वेश्चन नंबर दूसरा है, निम्न में से कौन वैध प्रयोक्ताओं का हार्डवेयर, सॉफ्टवेयर एवं डाटा देता है? चलिए आप लोग क्वेश्चन नंबर दूसरे का राइट आंसर करते रहिए। क्वेश्चन नंबर दूसरे का राइट आंसर दोस्तों ऑप्शन ए सही है, नेटवर्क जो है ये वैध प्रयोक्ताओं को हार्डवेयर एवं सॉफ्टवेयर के डाटा देते हैं। चलिए क्वेश्चन नंबर तीन है, डिस्क का मुख्य डायरेक्टरी निम्न में से कौन सा डायरेक्टरी कहलाता है? क्वेश्चन नंबर तीन का राइट आंसर ऑप्शन ए सही है, रूट। क्वेश्चन नंबर चार है, कंप्यूटर प्रोग्राम उच्च स्तरीय प्रोग्रामिंग भाषा में लिखे जाते हैं, उसे लोगों द्वारा पढ़ा जाने वाला वर्जन कहलाता है। चलिए आप लोग उत्तर देते रहिए। क्वेश्चन नंबर चार का सही उत्तर ऑप्शन सी सही है, सोर्स कोड जो होता है ये कंप्यूटर प्रोग्राम में उच्च स्तरीय प्रोग्रामिंग भाषा में जो लिखे जाते हैं उन्हें लोगों द्वारा पढ़े जाने वाला एक वर्जन है, उसे हम लोग सोर्स कोड कहते हैं। चलिए क्वेश्चन नंबर पाँच है, वह संख्या पद्धति जिसमें सिर्फ दो अंकों की सहायता से सभी डाटा को दिखाया जाता है वह कहलाता है। क्वेश्चन नंबर पाँच का सही उत्तर ऑप्शन ए से है बाइनरी नंबर। दोस्तों आप लोग जानते हैं एक जीरो इस तरीके से इसमें एक और जीरो के मिश्रण से किसी संख्या को दिखाया जाता है, उस पद्धति को हम लोग बाइनरी नंबर कहते हैं। क्वेश्चन नंबर छः है, सूचना के भंडारण एवं निस्तारण के लिए प्रयुक्त सॉफ्टवेयर हैं। चलिए आप लोग उत्तर देते रहिए। क्वेश्चन नंबर छः का राइट आंसर दोस्तों ऑप्शन बी सही है, डाटाबेस जो होता है ये सूचना के भंडारण एवं निस्तारण के लिए प्रयुक्त सॉफ्टवेयर को डाटाबेस कहते हैं। क्वेश्चन नंबर सात है, S U B V one अनुपात वी एट उदाहरण है। क्वेश्चन नंबर सात का सही उत्तर ऑप्शन बी सही है, ये फार्मूले का उदाहरण है। क्वेश्चन नंबर आठ है, वह सॉफ्टवेयर टूल जो उसके प्रयोक्ताओं को कंप्यूटर से विभिन्न कार्यों के लिए इंटरैक्ट करने की सुविधा प्रदान करता है कहलाता है। चलिए आप लोग उत्तर करते रहिए क्वेश्चन नंबर आठ का। क्वेश्चन नंबर आठ का राइट आंसर दोस्तों ऑप्शन डी सही है, एप्लीकेशन। चलिए क्वेश्चन नंबर नौ है, निम्न में से कौन सा स्टोरेज मीडिया मात्र सेक्वेंशियल एक्सेस प्रदान करता है? चलिए क्वेश्चन नंबर नौ का सही उत्तर ऑप्शन सी सही है दोस्तों, मैग्नेटिक टेप। क्वेश्चन नंबर दस है, निम्न में से कौन कंट्रोल यूनिट का फलन नहीं है? चलिए ए बी सी ऑप्शन, और आपको मैं डी ऑप्शन भी दिखा दे रहा हूँ। ये रहा ऑप्शन डी, सीधा ऑपरेशन में। क्वेश्चन नंबर दस का सही उत्तर दोस्तों ऑप्शन डी है, सीधा ऑपरेशन में। चलिए क्वेश्चन नंबर ग्यारह है, रैम के विषय में क्या सत्य नहीं है? चलिए सब लोग कमेंट करते रहिए आंसर। रैम एक अस्थायी भंडारण क्षेत्र है, रैम तथा हार्ड डिस्क एक ही चीज़ है, रैम वोलेटाइल है, कंप्यूटर बंद करने पर रैम में जमा सूचना गायब हो जाती है।
क्वेश्चन नंबर ग्यारह का सही उत्तर ऑप्शन बी सही है, रैम तथा हार्ड डिस्क एक ही चीज़ है, ये है जो है ये सत्य नहीं है। और रैम एक अस्थायी भंडारण क्षेत्र, ये भी सत्य है, रैम वोलेटाइल है, ये भी सत्य है, और कंप्यूटर बंद करने में रैम में जो जमा सूचना होती है वो गायब हो जाती है, ये भी सत्य है। चलिए क्वेश्चन नंबर बारह है, वर्ड प्रोसेसिंग में तीसरे पैराग्राफ को पांचवें पैराग्राफ के बाद लाने का सही एवं आसान तरीका है। क्वेश्चन नंबर बारह का सही उत्तर दोस्तों ऑप्शन डी सही है, कट एंड पेस्ट जो होता है ये तीसरे पैराग्राफ के पांचवें पैराग्राफ के बाद लाने का सही एवं आसान सबसे तरीका है, कट करिए और पेस्ट कर दीजिए उस स्थान पर। चलिए आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर तेरह की ओर। कंपाइलर एवं ट्रांसलेटर भी है एक प्रकार के। चलिए आप लोग उत्तर देते रहिए क्वेश्चन नंबर तेरह का। क्वेश्चन नंबर तेरह का सही उत्तर दोस्तों ऑप्शन डी सही है, सॉफ्टवेयर। क्वेश्चन नंबर चौदह है, तत्वों की भौतिक व्यवस्था यानी फिजिकल अरेंजमेंट ऑफ एलिमेंट्स को हम कहते हैं तत्वों की क्या कहते हैं। चलिए आप लोग बताइए क्वेश्चन नंबर चौदह का सही उत्तर करते रहिए। क्वेश्चन नंबर चौदह का सही उत्तर दोस्तों ऑप्शन डी सही है, ग्रिड कहते हैं। क्वेश्चन नंबर पंद्रह है, डब्ल्यू डब्ल्यू का अर्थ है। चलिए आप लोग कमेंट करते रहिए, सब लोग ऐसे जानते होंगे। क्वेश्चन नंबर पंद्रह का सही उत्तर ऑप्शन सी सही है, वर्ल्ड वाइड वेब कहते हैं डब्ल्यू डब्ल्यू का अर्थ है। क्वेश्चन नंबर सोलह है, किसी टास्क को पूरा करने के लिए स्टेप बाय स्टेप कार्य का सेट कहलाता है। चलिए आप लोग उत्तर देते रहिए क्वेश्चन नंबर सोलह का। क्वेश्चन नंबर सोलह का उत्तर ऑप्शन ए सही है, एल्गोरिथम जो होता है ये किसी कार्य को स्टेप बाय स्टेप किया जाता है तो उस प्रणाली को कहते हैं एल्गोरिथम। क्वेश्चन नंबर सत्रह है, टेक्स्ट और अन्य डाटा को किस टेम्परेरी एरिया में स्टोर किया जाता है और बाद में किसी दूसरी जगह पर पेस्ट किया जाता है। चलिए आप लोग उत्तर करते रहिए। क्वेश्चन नंबर सत्रह का राइट आंसर ऑप्शन ए सही है, क्लिपबोर्ड। दोस्तों आप लोग उत्तर देने में आलस मत किया करें, सभी लोग उत्तर दिया करें, ना जाने उसके बाद में भी आप लोग कोशिश कीजिएगा कि करिएगा उत्तर देने का। चलिए आगे बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर अट्ठारह, स्प्रेडशीट में डॉट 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 एक नंबर होता है जिसे आप कैलकुलेशन में यूज करते हैं। चलिए आप लोग क्वेश्चन नंबर अट्ठारह का सही उत्तर करते रहिए। क्वेश्चन नंबर अट्ठारह का सही उत्तर दोस्तों ऑप्शन डी सही है, वैल्यू जो होता है ये स्प्रेडशीट में वैल्यू एक नंबर होता है जिसे आप कैलकुलेशन में यूज करते हैं। चलिए क्वेश्चन नंबर उन्नीस है, डॉट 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 में कन्वर्ट किए गए डॉक्यूमेंट को वेब पर प्रकाशित किया जा सकता है। चलिए बताइए आप लोग क्वेश्चन नंबर उन्नीस का सही उत्तर।
क्वेश्चन नंबर 19 का राइट आंसर दोस्तों ऑप्शन डी सही है, H T M L. Question number 20 है, डॉट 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 मुख्यतः बिहाइंड द सीन डिटेल्स का ध्यान रखती या रखता है और हार्डवेयर को मैनेज करती या करता है। चलिए मैं आपको इसका ऑप्शन दिखाता हूँ। चलिए ये रहे ऑप्शन क्वेश्चन नंबर 20 के, ऑपरेटिंग सिस्टम, एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर या पेरिफेरल डिवाइस या हार्ड डिस्क। चलिए आप लोग क्वेश्चन नंबर 20 का सही उत्तर देते रहिए दोस्तों। क्वेश्चन नंबर 20 का सही उत्तर ऑप्शन ए सही है, ऑपरेटिंग सिस्टम। चलिए क्वेश्चन नंबर 21 है, यदि कोई प्रयोक्ता सीपीयू में उपलब्ध जानकारी को तुरंत प्राप्त करना चाहे तो इसे डॉट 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 में स्टोर किया जाना चाहिए। चलिए आप लोग 21 का उत्तर देते रहिए। क्वेश्चन नंबर 21 का सही उत्तर दोस्तों ऑप्शन डी सही है, रैम। यहाँ पर रैम होगा। यदि कोई प्रयोक्ता सीपीयू में उपलब्ध जानकारी को तुरंत प्राप्त करना चाहे तो रैम में स्टोर किया जाना चाहिए। चलिए क्वेश्चन नंबर 22 है, डॉट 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 एक हार्डवेयर डिवाइस है जिसे कंप्यूटर का ब्रेन कहते हैं। चलिए आप सभी लोग उत्तर दीजिए, बहुत आसान सा क्वेश्चन है। क्वेश्चन नंबर 22 का सभी लोग उत्तर सही दे रहे हैं। सही उत्तर ऑप्शन सी सही है, सीपीयू जो होता है एक हार्डवेयर डिवाइस है जिसे कंप्यूटर का ब्रेन कहते हैं। क्वेश्चन नंबर 23 है, डेस्कटॉप कंप्यूटर को डॉट डॉट कहते हैं। चलिए आप लोग उत्तर देते रहिए, डेस्कटॉप कंप्यूटर को कहते हैं। क्वेश्चन नंबर 23 का सही उत्तर दोस्तों ऑप्शन बी सही। आप लोग जानते होंगे कि डेस्कटॉप कंप्यूटर को पीसी कहते हैं। चलिए क्वेश्चन नंबर 24 की ओर चलते हैं, 8 बिट्स के ग्रुप को कहते हैं। चलिए आप लोग आंसर करते रहिए, 8 बिट्स के ग्रुप को कहते हैं। चलिए आप लोग 24 का उत्तर देते रहिए, सही राइट आंसर करते रहिए। क्वेश्चन नंबर 24 का राइट आंसर दोस्तों ऑप्शन ए सही है, बाइट। आप जानते हैं एक बाइट बराबर जो होता है ये 8 बिट्स के बराबर होता है और इसमें एक निब्बल होता है तो एक निब्बल जो होता है ये 4 बिट्स के बराबर होता है। और आप अगर एक बाइट्स कहेंगे तो एक बाइट जो होगा वो 2 निब्बल के बराबर होगा। और बाइट के बाद में आप जानते हैं किलो बाइट होता है जो 1024 बाइट के बराबर होता है, उसके बाद मेगा बाइट होता है, उसके बाद गीगा बाइट होता है, उसके बाद टेरा बाइट होता है। चलिए आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 25 की ओर। ईमेल संदेशों के स्टोरेज एरिया को क्या कहते हैं? चलिए आप लोग 25 का उत्तर करते रहिए। क्वेश्चन नंबर 25 का सही उत्तर दोस्तों ऑप्शन सी सही है, मेल बॉक्स कहते हैं। ईमेल संदेशों के स्टोरेज एरिया को मेल बॉक्स कहते हैं। क्वेश्चन नंबर 26 है, डॉट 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 टेबल में रिकॉर्ड्स की सीरीज के रूप में इलेक्ट्रॉनिकल स्टोर्ड डाटा का एक कलेक्शन है। चलिए आप लोग 26 का उत्तर देते रहिए दोस्तों। क्वेश्चन नंबर 26 का सही उत्तर ऑप्शन सी सही है, डाटाबेस।
क्वेश्चन नंबर सत्ताईस है, डॉट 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 प्रोसेसिंग का प्रयोग तब किया जाता है जब बड़े मेल ऑर्डर वाली कंपनी ऑर्डर एकत्र करती है और एक बड़े सेट में उन्हें प्रोसेस करती है। चलिए सत्ताईस का आप लोग उत्तर देते रहिए। और दोस्तों मैं आपको बताना चाहता हूँ आपके पास समय बहुत कम है, मैं थ्योरी तो पढ़ा नहीं पाऊंगा। अगर आप लोग को थ्योरी का पीडीएफ चाहिए तो आप लोग हमारे टेलीग्राम को ज्वाइन कर लीजिएगा और डिस्क्रिप्शन के लिंक में आपको टेलीग्राम का ग्रुप मिल जाएगा, हम लोग वहाँ सेंड कर दिया करेंगे पीडीएफ, आप लोग टेलीग्राम को ज्वाइन कर लीजिएगा। चलिए सत्ताईस का राइट आंसर करते रहिए। क्वेश्चन नंबर सत्ताईस का राइट आंसर दोस्तों ऑप्शन ए सही है, बैच। चलिए क्वेश्चन नंबर अट्ठाईस है, वर्कशीट में कॉलम और रो के इंटरसेक्शन को क्या कहते हैं? क्वेश्चन नंबर अट्ठाईस का सही उत्तर ऑप्शन डी सही है, सेल कहते हैं। जो वर्कशीट में कॉलम और रो के इंटरसेक्शन को सेल कहते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर उनतीस की ओर। किसी ऑब्जेक्ट या टेक्स्ट को मूव करते समय माउस बटन का को नीचे होल्ड करने को डॉट डॉट क्या कहते हैं? जब किसी ऑब्जेक्ट या टेक्स्ट को मूव करते हैं तो उसमें माउस बटन को नीचे होल्ड करते हैं थोड़ा सा, उस प्रक्रिया को क्या कहते हैं पूछा जा रहा है। तो क्वेश्चन नंबर उनतीस का जो सही उत्तर होगा दोस्तों ऑप्शन बी होगा, ड्रैगिंग। उस प्रक्रिया को ड्रैगिंग कहा जाता है। चलिए क्वेश्चन नंबर तीस है, डॉट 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 प्रायः किसी पीसी में ईमेल अटैचमेंट के जरिए डिलीवर होते हैं और उन्हें प्रायः नुकसान पहुंचाने के लिए डिजाइन किया जाता है। चलिए मैं आपको तीस का ऑप्शन दिखाता हूं दोस्तों। ये रहे दोस्तों चार ऑप्शन, वायरस, स्पैम, पोर्टल और ईमेल संदेश। चलिए आप लोग क्वेश्चन नंबर तीस का उत्तर देते रहिए। क्वेश्चन नंबर तीस का सही उत्तर दोस्तों ऑप्शन ए सही है, वायरस। चलिए क्वेश्चन नंबर इकतीस है, dot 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 professionally design किया गया एक एम्प्टी डॉक्यूमेंट है जिसे प्रयोक्ता की ज़रूरत के हिसाब से बदला जा सकता है। चलिए आप लोग क्वेश्चन नंबर थर्टी वन का राइट आंसर करते रहिए। क्वेश्चन नंबर थर्टी वन का सही उत्तर दोस्तों ऑप्शन सी सही है, टेम्पलेट। चलिए क्वेश्चन नंबर बत्तीस है, जब फाइल में वे इंस्ट्रक्शंस होते हैं जिन्हें कंप्यूटर कैरी आउट कर सकता है तो उसे डॉट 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 फाइल कहते हैं। चलिए आप लोग क्वेश्चन नंबर थर्टी टू का राइट आंसर करते रहिए। क्वेश्चन नंबर थर्टी टू का राइट आंसर दोस्तों ऑप्शन सी सही है, एग्जीक्यूटेबल। चलिए क्वेश्चन नंबर तैंतीस है, सी डी रोम और सी डी आर डब्ल्यू में क्या अंतर है? चलिए आप लोग उत्तर करते रहिए क्वेश्चन नंबर तैंतीस का। क्वेश्चन नंबर तैंतीस का सही उत्तर ऑप्शन सी सही है। यहाँ पर सी डी आर डब्ल्यू में राइट किया जा सकता है, यही इन दोनों में अंतर होता है। चलिए क्वेश्चन नंबर चौंतीस है, यदि आप चाहते हैं कि एक स्लाइड विनिर्दिष्ट समय के बाद ऑटोमेटिकल आगे आ जाए तो एनिमेशन के टैब में इस स्लाइड ग्रुप के ट्रांजिशन में डॉट डॉट चेक बॉक्स में क्लिक करें। कहाँ पर क्लिक करें? और दोस्तों अगर आप लोग को वीडियो पसंद आ रही हो तो वीडियो एक बार लाइक कर दीजिए। इस वीडियो में मैं 500 लाइक का एम रखता हूं और ताकि आप लोग वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लोग लाइक करिए और अपने दोस्तों के साथ शेयर भी कर दीजिए। आप लोग लाइक करेंगे अगर तो हम मोटिवेट होते रहेंगे और आठ नौ दिन आपकी लगातार ऐसे क्लासेज अच्छे अच्छे क्वेश्चन ऐसे चलाते रहेंगे और टेलीग्राम पर पीडीएफ भेजते रहेंगे। तो आप लोग वीडियो को एक बार लाइक कर दीजिएगा और अपने दोस्तों के साथ शेयर भी कर दीजिएगा। और अगर वीडियो अच्छी लगे तो कमेंट सेक्शन में जरूर बताना, यस सर वीडियो अच्छी है, कंटिन्यू रखिए। चलिए आगे बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर आप लोग चौंतीस का उत्तर करते रहिए। चलिए क्वेश्चन नंबर थर्टी फोर का राइट आंसर दोस्तों ऑप्शन बी सही है यहाँ पर, ऑटोमेटिकल आफ्टर। चलिए क्वेश्चन नंबर पैंतीस है, पेज पर शब्द किस रूप में दिखेगा उसके लिए क्या शब्द है? चलिए आप लोग बताइए जो शब्द पेज पर दिखता है वो किस रूप में दिखेगा, इसके लिए एक शब्द क्या है? क्वेश्चन नंबर पैंतीस का सही उत्तर ऑप्शन ए सही है, टेक्स्ट फॉर्मेटिंग। और दोस्तों आप लोग वीडियो को एंड तक देखना, कुछ डिस्कशन आप लोगों से हमें करना है क्योंकि आठ नौ दिन बची है, तैयारी में बहुत समझ सोच कर करनी पड़ेगी। तो आप लोग थोड़ा वीडियो के एंड में थोड़ी देर आप लोग रुके रहना, हम लोग थोड़ा डिस्कस कर लेंगे। चलिए क्वेश्चन नंबर जो पैंतीस का सही उत्तर था वो ऑप्शन ए सही था, टेक्स्ट फॉर्मेटिंग कहते हैं। क्वेश्चन नंबर छत्तीस है, word program dot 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 के घटकों में ये शामिल होते हैं, title bar, ribbon, status bar, views और डॉक्यूमेंट वर्क स्पेस। चलिए आप लोग क्वेश्चन नंबर छत्तीस का राइट आंसर करिए, वर्ड प्रोग्राम के विंडो, ब्राउजर, एक्सप्लोरर या वेबसाइट के घटकों में ये शामिल होते हैं। चलिए बताइए यहाँ पर क्या रहेगा। क्वेश्चन नंबर छत्तीस का सही उत्तर दोस्तों ऑप्शन ए सही है, विंडो जो होता है उसके घटकों में title bar, ribbon, status bar, views और डॉक्यूमेंट वर्कपीस होते हैं। चलिए क्वेश्चन नंबर सैंतीस है, यदि आप कोई मेनू खोलें और फिर तय करें कि आप कोई ऑप्शन सेलेक्ट नहीं करना चाहते हैं तो मेनू टाइटल को फिर से क्लिक करें या मेनू को बंद करने के लिए कौन सी कुंजी दबाएं। चलिए आप लोग आंसर करिए। क्वेश्चन नंबर सैंतीस का सही उत्तर करिए आप लोग। क्वेश्चन नंबर सैंतीस का सही उत्तर ऑप्शन सी सही है, स्केप करेंगे आप लोग, स्केप का बटन दबाएंगे जो आपको कंप्यूटर पे इस तरीके से कुछ लिखा रहता है वहाँ पर, उस वाले बटन को आप लोग दबाएंगे। चलिए क्वेश्चन नंबर थर्टी एट है, यद्यप एक ही समय में कई प्रोग्राम खोले जा सकते हैं तथा केवल डॉट डॉट प्रोग्राम एक्टिव हो सकते हैं। चलिए बताइए कितने एक्टिव हो सकते हैं। क्वेश्चन नंबर थर्टी एट का आप लोग उत्तर देते रहिए। क्वेश्चन नंबर थर्टी एट का राइट आंसर ऑप्शन डी सही है, एक ही। चलिए आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर थर्टी नाइन की ओर। स्लाइड डॉट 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 का प्रयोग करते हुए प्रेजेंटेशन में सभी स्लाइडों के फॉन्ट की विशेषताओं को बदला जा सकता है। चलिए आप लोग क्वेश्चन नंबर उनतालीस का सही उत्तर करिए।
क्वेश्चन नंबर उनतालीस का सही उत्तर दोस्तों ऑप्शन सी सही है, मास्टर। जो स्लाइड मास्टर का प्रयोग करते हैं प्रेजेंटेशन के सभी स्लाइडों के फॉन्ट विशेषताओं को बदला जा सकता है इसका प्रयोग करके। चलिए क्वेश्चन नंबर चालीस है और दोस्तों आज मैं चालीस तक ही रखता हूँ, इसके बाद थोड़ा डिस्कशन आप लोगों से करेंगे, वीडियो के अंत तक रुके रहना। डॉट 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 का प्रयोग करके टेक्स्ट को बहुत दक्षता से इंटर और एडिट किया जा सकता है। चलिए आप लोग चालीस का उत्तर करते रहिए। क्वेश्चन नंबर चालीस का राइट आंसर दोस्तों ऑप्शन डी सही है यहाँ पर, डेस्कटॉप पब्लिशिंग प्रोग्राम। तो दोस्तों अब थोड़ा हम आप लोग से डिस्कशन करना चाहते हैं कि किस तरीके से आप लोग आठ नौ दिन की तैयारी करें ताकि आप लोग की पूरा सिलेबस ख़त्म हो जाए। तो चलिए आप लोग ध्यान दीजिए। तो ये रहा आपका लाइव शेड्यूल। अब आप लोगों को सारे क्लासेज में लाइव आना है। पहले अगर हमें सिलेबस ख़त्म करना है तो आप लोगों का सहयोग भी चाहिए, आप लोगों को सभी क्लासेज में लाइव आना है। और जो नौ बजे ये मैथमेटिक्स की क्लास है आपकी, इस पर आप लोग ध्यान दीजिए। ये जो नौ वाली क्लास होती है ये Allahabad high court group C M D के लिए मैं कराता हूँ। आज से मैं U P P C L T G two का उसमें थंबनेल में ऐड कर दूंगा और आपके पेपर को एनालाइज कर कर जो मैं आज टेस्ट कराऊंगा वो बिल्कुल आपके पेपर जिस लेवल पर आएगा उस लेवल पर कराऊंगा। तो इसमें दोनों लोगों का मिक्स होगा। आप लोग ये मत सोचिए कि आप लोग के ऊपर ध्यान नहीं दे रहे हैं, मेरा पूरा ध्यान U P P C L T G two पर ही रहेगा। जितने क्वेश्चन आएंगे आप लोग प्रीवियस ईयर के देखिएगा, जिस पैटर्न का मैं टेस्ट कराऊंगा सेम उसी पैटर्न का मैं आप लोग को नौ बजे कराऊंगा। और जो मैंने आपको बताया है समान ज्ञान छः बजे, वैसे तो हमारे चैनल पर पाँच बजे भी समान ज्ञान का होता है इलाहाबाद हाई कोर्ट का, लेकिन छः बजे जो इसमें आप लोग का इलाहाबाद हाई कोर्ट का इसमें नहीं रहता है, UPPCL TG2 और लेखपाल कराएगा। आपके पैटर्न को देखते हुए इसमें क्वेश्चन कराए जाएंगे। और आठ बजे जो हिंदी होगी वो UPPCL TG2 का पैटर्न देखते हुए कराई जाएगी। आप लोग लाइव जरूर आइएगा। और सिक्स मंथ का करंट अफेयर आपको याद होना आवश्यक है, तो आप लोग साढ़े आठ बजे लाइव आ जाइएगा करंट अफेयर में। और संविधान के जो मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन साढ़े नौ बजे रात में होंगे तो उसकी क्लास में आप लोग जरूर आइएगा। उसमें पाँच सौ से अधिक एमसीक्यू कराए जाएंगे, मोस्ट इंपॉर्टेंट होंगे, वही क्वेश्चन में आएंगे। कहीं ना आप लोगों को थोड़ा स्मार्ट तरीके से पढ़ाई पढ़नी होगी और हम लोग जो तैयारी करा रहे हैं वो बहुत स्मार्ट तरीके से कराएंगे। आज आप लोग लाइव सारे क्लासेज में आइएगा, हम एक तरफ से सारे सिलेबस को लेकर चलेंगे, टेस्ट पेपर के माध्यम से क्वेश्चन को समझाते भी रहेंगे, आपको समझ भी आता रहेगा और आठ नौ दिन में सिलेबस पूरा खत्म हो जाएगा। मैथ की क्लास एक एक चैप्टर के एक एक पॉइंट के हर क्वेश्चन लाते हैं एक टेस्ट पेपर में और पूरा एक्सप्लेन कर कर विथ आपको समझाएंगे हम लोग। तो आप लोग आज सारी क्लासेज में लाइव आइए और टेक्निकल की क्लास जिन्होंने ना देखा हो दस बार देख लें। आप लोग एक बार इसका स्क्रीनशॉट ले लें और टाइम से अगर चैनल पर विजिट कर जाया करिए। और पहले तो आप लोग चैनल को सब्सक्राइब कर कर बेल आइकन प्रेस कर लीजिए। अगर नोटिफिकेशन नहीं भी मिलती तो आप टाइम से चैनल पर विजिट करिए हमारे शेड्यूल को देखकर, उसके बाद में वहां आपको लाइव क्लास मिलती रहेगी। आप लोग वहां पर लाइव क्लास को ज्वाइन कर लीजिएगा और अपने दोस्तों के साथ शेयर कर दीजिएगा। दोस्तों हम पर विश्वास करिए, हम आठ दिन के अंदर आपका पूरा सिलेबस खत्म करा देंगे। चलिए मिलते हैं आपको छः बजे समान ज्ञान की क्लास में, फिर आठ बजे हिंदी की क्लास में, साढ़े आठ बजे सिक्स मंथ करंट अफेयर की क्लास में, नौ बजे मैथ की क्लास में और साढ़े नौ बजे संविधान की क्लास में। Thanks for watching, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।